7 दिन राथ को खाना खाने के बाद सौंफ खाने के फाइदे जानकर चकित होजाएंगे नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आपसे? वेल आय खोप कि आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों अगर आपकी आँखों की रोशनी दिन बादिन कमजोर होते जारी है अगर आपको मोटापे के समस्या बढ़ते जारी है या फिर अगर आप अंडरवेट है आपका वजन बहुत ही जादा कम रहता है यानि कि वेट अगर आपका बढ़ गया या फिर वेट काफी कम हो गया है इसके अलावा अगर आपके चहरे पे गलो नहीं रहती है बाल आपके बहुत जादा जड़ रहे है इसके अलावा दोस्तों अगर आपको पेट से समबंदित कोई भी रोग रहते है खाना अच्छे से डाइजस्ट नहीं होता है खून की कमी रहती है कैल्सियम की कमी रहती है तो वीडियो को जहन से अंतक अवश्य देखें आज हम आपको इस वी बिमारी में प्रियोक करना चाहिए सोंफ का दूद के साथ कब सेवन करना है सोंफ का हलके गुनगुने पानी के साथ कब सोंफ का सेवन करना है या फिर दोस्तों मिश्री के साथ साथ में गुड के साथ साथ में बदाम के साथ आपको सोंफ का सेवन कब करना है किस तरह से करन विडियो को लाइक करना बिल्कुल भीना बूलेंग मैं कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं बूलेंगे अगर आप हमरी वीडियो को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं. साथ में चैनल को सुस्क्राइब करने के बाद बैल आइकन घंटे को दबाने के बाद आपको आल का आप्शन दिखाए देगा यानि कि आल नोटिफिकेशन पे दबाना बिल्कुल भी न भूलें तक कि जब भी मैं रोजाना डेली बिस्स पर अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंट आपकी मुबाइल में उसी वक्त मिल जाए चली जानते हैं कि सोंफ के फायदे क्या होते हैं आपकी आई साइट वीक होते जा रही है उसके कारण कहीं सारे हो सकते हैं मुबाइल काफी पास से देखते हैं जाद समय तक चलाते हैं कंप्यूटर के सामने टीवी के सामने जाद देर तक बैठते हैं बच्पन किसी भी कारण से जनिटिक कारण से बच्पन से आपके आँकों की रोशनी कमजोर हो गी है उसमें चली आए जानते हैं कि सोंफ का किस तरह से प्रियोग किया जाता है चार से पांच महिने के अंदर भेंकर से भेंकर नंबर का माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छेच, साथ सार नंबर का चश्मा भी दोस्तों जट से उतर जाता है प्रियोग किस तरह से करना है एक ग्राम की मातरा में आपको सोंफ ले लेना है साथ में दोस्तों आपको दो ग्राम की मातरा में मिश्री लेनी है चीनी अलग होती है, मिश्री अलग होती है मिश्री आपको पंसारी की दुकान से क्रियानी की दुकान से काफी असानी से मिल जाएगी एक ग्राम की मातरा में आपको सोंफ लेना है दो ग्राम की मातरा में मिश्री लेनी है और साथ में दोस्तों आपको एक से डेड़ गराम की मातरा में बादाम लेने, आप क्या करना है इनको हवाम दस्ते में, जो हमारे गर में माताएं बहने पत्थर की लंगरी मिर्च मसाले कूटने के लिए चटनी बनाने के लिए इस्तमाल करती है ना, उसकी बीच में आपको तीनों चीजों को अच्छ से ब इनको दूद डाइजेस्ट नहीं होता है, फिर सुबा दूद पीना दोस्तों जादा अच्छा नहीं होता है, शाम को दूद के साथ लेंगे और शदी तो बहुत जबरतस होते हैं, सुबा आप हलके गुल्गुने पानी के साथ ले सकते हैं, लेकिन एक चमच की मातरा में ल चली जानते हैं दूसरे बेनिफिट के बारे में, दोस्तों अगर आपका पेट साफ नहीं रहता है, खाया पिया कुछ भी शरीर में नहीं लगता है, खून की कमी अगर आपको रहती है, केल्शिम की कमी अगर आपको रहती है, तो दोस्तों आपको एक चमच शहद लेना है, एक चमच की मातरा में आपको सोफ लेना है एक चमच की मातरा में आपको शहद लेना है और साथ में दोस्तों एक चमच की मातरा में गुड़ का पाउडर शुद्ध गुड़ होना चाहिए और डार्क ब्राउन कलर का गुड़ होता है दोस्तों तीनों को मिलाके हलके गुन-गुने पानी के साथ सुबा खाली पेट साथ में अगर आप चाहें तो त्रीफिला चूरिन भी इसके बीच में डाल सकते हैं सेवन करने से बहेंगर से बहेंगर पेट की बिमारी एसीड अगर आपके पेट में बनता है जड़ से खत्म हो जाता है चलिए जानते हैं तीसरे फाइदे के बारे में सबसे महत्पून फाइदे के बारे में दोस्तों अगर आपको मोटापी की समस्या है अगर आपका बैली फैट बढ़ रहा है अगर आपकी शरीर में चर्बी अक्यमिलेट होती है, बहुत जादा है, मोटापे को घटाना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, एक चमच की मातरा में सोफ का चूरन लेना है, सोफ का पाउडर लेना है, घर पर ये आपको पाउडर को तयार करना है, एक चमच की मातरा में आ पूरी रात रखना, अगले दिन सुबा उटके आपको उसको हलका सा गरम करना है, गुनगुना करना है, उसके बीच में आपको यह तीनों चीज है, सोंफ का पाउडर, नीम्बू का रस, साथ में हनी, शहद, तीनों को मिलाके धीरे धीरे करके, सीप सीप करके, घटा घटने ह होगी, और अगर आपको जल्दी बर्न करना है, तो मेटाबोलिजम को तेज करना ही पड़ेगा, तो ये डिंक क्या करती है, आपके मेटाबोलिजम को फास्ट कर देते हैं, वजन आपको तेज़न से गटेगा, इसके अलाबा, दोस्तों अगर हम अगले बेनिफिट के बारे तो दोस्तों हडियों को डेंस बनाने के लिए मजबूत बनाने के लिए अश्टांग रिद्यम का सोफ का बहुत ही जबरदस्त बहुत ही बहतरीन में आपको प्रियोग बता रहा हूं आपको क्या करना है रात को सोते संबे तामबे के लोटे में यानि कि तामबे का जो बरतन ह गिलास होता या फिर जो लोटा होता है उसके बीच में आपको पानी रख देना है कम से कम 6-8 गंटे के लिए उसके बाद दोस्तों जैसे आप सुबा उड़ते हैं उसको किसी भी स्टेनलेस ठील के बरतन में हलका सा गुनगुना कर लेना है वही जो तामे के बरतन का पानी था उसके बाद दोस्तों एक गिलास हलकी गुनगुने पानी के बीच में जो कि तामे का बरतन का है उसके बीच में आपको दोस्तों एक चावल का दाना होता है जो एक राइस का दाना होता है उतना आपको चूना मिलाना है साथ में एक चमच सोंफ का पाउडर दोस्तों उसके आग में सेवन करनी है यह हडियों को डेंस बनाने में मजबूत बनाने में तगड़ा बनाने में कट-कट की अगर आपकी आवाज आती है इवन जिनको गठिया रोग रहता है हाथों में पैरों में कमर में जिनके दर्द होता है पीठ में दर्द होता है उनके लिए बहुत ही अच्छी होती है खासकर जिनको अर्थ्रेटिस की समस्य होती है खासकर बुड़ापे में चले दोस्तों बात करते हैं अगले सबसे महेत्पून बेनिफिट के बारे में फायदे के बारे में दोस्तों अगर आप एंटी एजिंग बी 50 के बाद मैं आपने देखा होगा काफी सारे जो एक्टर होते हैं बॉलिविड में एक्टर्स होती हैं उनका जो बुड़ापा होता है काफी डिले हो जाता है तो दोस्तों उसके लिए में आपको बहुती जबर्दस्त बहुती भैतरिन अश्टांग रिद्म का प्रियोग बता रहे हूँ आपको क्या करना है एक चमच आमले का चूरन यानि कि जो इंडियन गोस्बेरी होती है आमला होता है उसका चूरन आपको किसी भी आयरुवेधिक स्टोर पर जाकर के मिल जाएगा आपको ले करके आना है और दोस्तों साथ में एक चमच सोंफ का पाउडर यान में ब्रॉण ब्राउन ब्राव्न आपको होने देना है उसके बाद में सके मिक्सी में पौडर बना लेना है एक चमच आपको स्टोर इमच वीकली पर बानी में वहाँ आतो ऊपने पर बानी मी ध्यान रखें अगर आपके घर में किसी को diabetes की समझ से रहती है तो आपको दोस्तों बीच में शहाद नहीं मिलाना है दोस्तों इस drink का अगर आप नियमे त्रूप से यानि कि जैसे कि मैंने आपको बताया हफते में दो से तीन बार एक एक दिन छोड़ करके सेवन करते हैं एक महीने तक लगातार यानि कि एक महीने में कम से कम 10 से 12 बार इसका सेवन करते हैं ड्रिंक का तो दोस्तों आप देखेंगे कि आपकी जूरियां जो भी उमर से पहले आ गई है चेहरे पे गलो नहीं रहती है उमर से पहले अगर आपके बाल सफेद हो रहे हैं जूरिया पढ़ रहे हैं आँखों के नीचे काले गिरे हो रहे हैं वो ठीक हो जाते हैं इसके अलावा दोस्तों आज कल के यंग्स्टर्स को खास करके आज कल के पुर्षों को अंदर वाली कमजोरी बहुत जादे रहती हैं आप समझ पार होंगे मैं कौन सी अंदर की कमजोरी की बात कर रहा हूँ रात को देर तक जागते हैं मुबाइल में क्या क्या देखते हैं आप सभी को पता है सुबा देरी से उठते हैं उसके कारण क्या होता है energy का जो body में जो energy का level होता है काफी down हो जाता है, नीचे चले जाता है सुस्ती आती है, आलसपन बहुत जादा है energy का level यानि कि जोशी नहीं लगता है जिंदगी में दोस्तों उसको बढ़ाने के लिए soff का बहुती जबरदस्त, बहुती भैतरीन ashtang rhythm का आपको मैं प्रयोक बता रहा हूं आपको क्या करना है? दोस्तों एक चम्मच की मातरा में soff लेना है, साथ में एक चम्मच की मातरा में दोस्तों त्री फ़ला चूरण लेना, soff अगर हो सके तो बुना हुए होना चाहिए, साथ में चूरण की फॉर्म में होना चाहिए यानि कि पाउडर की फॉर्म में होना चाहिए एक चमच आपको सोफ का चूरन लेना है एक चमच त्रीफला का चूरन लेना साथ में दोस्तों एक चमच अश्रोगंदा तीनों को मिला करके दोस्तों आपको सुबा ऐसे ही हलके गुन-गुने पानी के साथ में सुबा खाली पेट सेवन कर लेना है साथ में दोस्तों अगर हो सके तो आपको थोड़े से छोटा से टुकडा गुड़का होता है वो भी आप सेवन कर सकते हैं अगर आपको डाइबिटीस की प्रॉब्लम नहीं रहती है किसी भी प्रकार की आज-कल के जो यंग्स्ट प्रियोग बता रहा हूं सौफ का साथ में कुछ प्रानायाम भी करना है लेकिन वो भी अच्छे से ख्याल रखें सबसे पहले तो सुबह उटने के बाद में दोस्तों आपको करना है एक चमच बुने हुए सौफ का चूरन लेना है साथ में दोस्तों एक चमच गुड़ का चूरन लेना तीनों को बराबर मात्रा में यानि कि एक चमच की मात्रा में हलके गुनगुने पानी की बीच में मिला करके कितना पानी होना चाहिए दोस्तों आदे कप के आसपास पानी देखे हमें गलास की बात नहीं कर रहा जो कप होता है चाय पीने वाला उसका भी आदा कप उतने पानी की बीच में आपको तीनों चीज़े मिलाने है गुड़ का चूरन भी मिलाना है और साथ में जो मैंने आपको आखरी चीज बताई आमले का चूरन वह भी मिला करके आपको सेवन करना है उसके बाद फ्रेश होने के बाद में दोस्तों आपको 5-10 मिनट अनुलो विलोम प्रानयाम करते हैं, साथ में 10-15 मिनिट कपाल भाती प्रानयाम करते हैं, तो दोस्तों आप वृत दवस्ता जो हम बोल रहें ना जैसे की बुडापा होता है, तब तक आपको कोई भी जिंदगी में बीमारी नहीं होने वादी, दोस्तों अगर आपको वीडियो करना बिल्कुल भी न भूलें, मित्रों के साथ शियर करना बिल्कुल भी न भूलें, क्या पता किसी की मदद हो जाएं, चले मिलते कल एक नई वीडियो में, धन्यवाद आपका दिन शुप रहें